पुंडरीक जी, मैं सबसे पहले बात करना चाहूंगी चैतन्य महाप्रभु जी के बारे में, अ, क्योंकि आपके पूर्वज गोपाल भट्ट गोस्वामी जी उन्हीं के शिष्य रह चुके हैं। तो चैतन्य महाप्रभु के बारे में ऐसा कहा जाता है, कृष्ण के अवतार बताए जाते हैं और परम भक्त उनको कह सकते हैं। ऐसा कहा गया कि अंतिम समय में उन्होंने जगन्नाथ जी के वो विग्रह में ही समा गए थे। इसके पीछे के बारे में थोड़ा सा बताइए, क्या कहानी थी?
भगवान समय समय पर अलग अलग रूपों में प्रकट होते हैं धर्म की स्थापना के लिए।
हम्म।
श्री कृष्ण ने गीता में कहा, यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानमधर्मस्य तदात्मानं सृजाम्यहम्।
हम्म। हम्म।
तो धर्म के अलग अलग एक प्रकार से संस्मरण है, स्टेजेस हैं, या कहिए धर्म के स्वरूप हैं। उसमें एक धर्म का स्वरूप है युग धर्म।
हम्म।
युग धर्म का मतलब आज की भाषा में मैं आंचल जी कहूँ तो धर्म को रेलेवेंस कहना, युग मतलब युग के हिसाब से।
हम्म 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 हम्म।
जैसे हम आप दो बैठ के यहाँ संवाद कर रहे हैं तो ये भी ज्ञान को आज के हिसाब से प्रस्तुत करने की प्रक्रिया है कि सोशल मीडिया और इन माध्यमों तक हमारे मूल संदेश जा सकें।
हम्म।
तो उसी प्रकार से युग धर्म की तुलसीदास जी ने मानस में लिखा कि यही कलिकाल न साधन दूजा, जोग यज्ञ जप तप व्रत पूजा, राम ही सुमरिये गाइये राम ही, संतत सुनिए राम गुण ग्राम ही।
हम्म।
इस कलयुग में भगवान के नाम से बड़ा कोई साधन नहीं बचा।
बिल्कुल।
तो इसीलिए चैतन्य महाप्रभु के रूप में श्री कृष्ण प्रकट हुए, जिससे वो युग धर्म हरि नाम संकीर्तन की इस विश्व में स्थापना कर सके।
अच्छा।
जैसे श्री कृष्ण ने यज्ञ किया, क्योंकि द्वापर के समय यज्ञ युग धर्म है।
हम्म।
एक बात समझिएगा, श्री राम ने तपस्या की, क्योंकि सतयुग के त्रेता के समय तपस्या युग धर्म है।
ओके। हम्म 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 हम्म। ओके।
इसी प्रकार से कलयुग का जो धर्म है वो केवल हरेर नाम हरेर नाम हरेर नाम ही। तुलसीदास जी की एक चौपाई तो बड़ी प्रसिद्ध है, कलयुग केवल नाम अधारा, सुमिर सुमिर नर उतरहि पारा।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब इस कलयुग में एक ही साधन भगवान का नाम है, जिसको चैतन्य महाप्रभु ने स्थापित किया आज से 500 वर्ष पहले नवद्वीप के गांव में, जो कलकत्ता से लगभग तीन घंटा दूर है।
हम्म।
चैतन्य महाप्रभु श्री कृष्ण और राधा रानी एक साथ उस रूप में प्रकट हुए।
अच्छा।
एक और इसके पीछे प्रसंग आता है, और वो भगवान हैं, इसकी सब ग्रंथों ने, सभी लोगों ने स्वीकृति की है। उसमें सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ भक्तमाल, जो कि विश्व में सारे हमारे सनातन धर्म की जितनी शाखाएं संप्रदाय वो उसे मानती हैं, वो भी उन्हें भगवान कहकर, चैतन्य महाप्रभु को श्री कृष्ण का ही रूप कहकर स्वीकार करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ऋषियों ने तपस्या करके पूछा कि प्रभु हमें ये बताइए मानव का धर्म क्या है, तो भगवान राम के रूप में आए।
हम्म।
तब ऋषि ने तपस्या करके पूछा बताइए ईश्वर की पराकाष्ठा क्या है, तब भगवान कृष्ण रूप में आए।
फिर ऋषियों ने तपस्या करके पूछा, ये बताइए भक्त कैसा होना चाहिए, भक्ति क्या है?
हम्म।
तब भगवान चैतन्य महाप्रभु के रूप में प्रकट हुए, जिन्होंने इस पूरी धरती को भक्ति का संदेश दिया।
तो वो चैतन्य। हम्म। हम्म।
आज विश्व में जितना हरिनाम संकीर्तन हो रहा है, गायन के, नर्तन के भावना से, वो सब चैतन्य महाप्रभु की कृपा से।
हम्म।
मीराबाई भी चैतन्य महाप्रभु से मिली हैं, संत तुकाराम मिले हैं, नामदेव जी मिले हैं, यहाँ तक कि गुजरात से लेके महाराष्ट्र से लेके कन्ना कर्नाटक से लेके हर प्रांत में चैतन्य महाप्रभु ने भ्रमण किया और अंत में अठारह वर्ष उन्होंने जगन्नाथपुरी में व्यतीत किए वृंदावन से जाने के बाद।
अच्छा। हम्म। हम्म।
वह एक गंभीरा नाम की जगह थी। गंभीरा एक छोटी सी कोठरी को कहते हैं उड़िया भाषा में, उड़ीसा में है पुरी।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो वहाँ ऐसी कोठरी थी कि उनके पैर छत तक चले जाते थे और श्री वृंदावन के वियोग भाव में हे कृष्ण हे कृष्ण कह के चैतन्य महाप्रभु उस समय विराजमान रहते।
हम्म। हम्म।
राधा रानी में अष्ट प्रकार के सात्विक भाव होते हैं। ये बहुत बात डीप हो गई, मतलब अंग्रेजी में बोलो तो सिम्टम ऑफ लव, जो राधा रानी में जिसमें स्वेद है, रोम है, कंप है, ये सब चीजें सिम्टम ऑफ लव हैं।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा। हम्म।
वो चैतन्य महाप्रभु में वो भी प्रतीत होते थे जगन्नाथपुरी के क्रम में।
जैसे जैसे एंड होता गया, जैसे कि अच्छा।
नहीं, वो हर समय जब भगवान के साथ प्रेम होता है तो देखिए जब शुद्ध प्रेम होता है तो उसके सिम्टम होते हैं ना, उसकी अपनी, जब आपको क्रोध आता है तो उसका एक सिम्टम है कि भाई आंखें लाल हो जाएंगी, होठ फड़फड़ाए, बीपी आपका हाई हो जाएगा, व्हाटसोएवर।
हम्म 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 हम्म। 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 हम्म।
ऐसे ही शास्त्रों में प्रेम के भी सिम्टम कहें, उसको बोलते हैं आठ सात्विक भाव।
ओके। अच्छा।
हालांकि नए व्यक्ति के लिए समझना कठिन होगा थोड़ा, अब मेरे ऊपर अड़तीस पीढ़ियों की यही कृपा है कि मैं ये चीज़ उनसे समझ पाया।
बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हाँ।
तो वो सात्विक भाव चैतन्य महाप्रभु में प्रतीत होते थे और जब वो चरम सीमा तक पहुंच गए तब सही बात तो ये है, गोस्वामी जी ने लिखा है, जो जानत सेहु देहु जनाई, आप ही तुम ही तुम ही होई जाई, प्रिया प्रियस्या प्रतिरूढ़ मूर्तया।
हम्म। हम्म।
जैसे मीरा द्वारिकाधीश में मिल गई, ऐसे ही श्री चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ जी जगन्नाथ जी में ही मिल गए।
जगन्नाथ जी के मिल गए। हम्म।
एकदम दौड़ते हुए महाप्रभु जी, हा जगन्नाथ, एक गरुड़ स्तंभ है जगन्नाथ मंदिर में, वहां अभी भी चैतन्य महाप्रभु की उंगलियों के निशान है।
हम्म। अच्छा।
कोई भी दर्शन करने जाता है तो वहीं खड़े होकर दर्शन करता है।
ओ।
तो वहां खड़े होकर हा जगन्नाथ हा जगन्नाथ कह के जगन एकदम महाप्रभु जी ने जोर से आवाहन किया और एकदम जगन्नाथ जी की तरफ दौड़े।
हम्म।
सब लोग वहां खड़े थे और कुछ देर में पता ही नहीं चला कि चैतन्य महाप्रभु कैसे जगन्नाथ भगवान में समाहित हो गए। इसमें भी तीन प्रसंग हैं।
हाँ। अच्छा।
एक प्रसंग में महाप्रभु जी जगन्नाथ जी में समाहित होते हैं, दूसरे में समुद्र में चले जाते हैं और तीसरे में एक गोपीनाथ जी का मंदिर है उसमें समाहित होते हैं।
हाँ। इस पे क्योंकि जितना मैंने पढ़ा है कि उनका कुछ पता ही नहीं चला कि वो गए कहाँ हैं।
बस बस बस, यही मिस्ट्री है, यही मिस्ट्री है और मिस्ट्री ही गॉड को कहते हैं।
हाँ, ये मिस्ट्री है।
किसी ने स्वामी विवेकानंद से पूछा आपका गॉड मिस्टर है कि मिसेज है, तो उन्होंने कहा मिस्ट्री है।
हाँ, बिल्कुल। <laughs>
<laughs>
बहुत उम्दा जवाब। अ, जैसे ठाकुर जी को हम लोग 56 प्रकार का भोग लगाया जाता है। तो इसकी संख्या 56 ही क्यों होती है? कोई अधिक या कम ऐसा क्यों नहीं? 56 प्रकार के भोजन का क्या मतलब?
देखिए, पहले तो मैं घटनाक्रम आपको कहूँ, दो तीन प्रकार के उत्तर होते हैं इसमें।
हम्म। हम्म।
मूल मूल पहली बात तो ये है कि श्री राधा रानी श्री यशोदा मैया जब गिरिराज जी को श्री कृष्ण धारण करते हैं तो दिन में चार प्रहर होते हैं और एक प्रहर में जितना यशोदा मैया खिलाती थी उस प्रकार सात दिन तक गिरिराज जी को श्री कृष्ण ने उठाया।
हम्म।
तो जब सात दिन के बाद में यशोदा मैया ने जितनी देर का भोग बाकी था वो जब एकत्रित करके श्री कृष्ण के सामने रखा तो उसकी संख्या छप्पन हुई।
अच्छा। हाँ। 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 ओके।
ये भी एक उसकी मुख्य रूप से घटना को ऐसे भी जोड़ा जाता है।
कहानी है। हम्म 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 हम्म।
दूसरी बात ये समझिएगा, चर्ब चोष्य लेह भच्च भोज्य अम्ल तिक्त कटुकसाय मधुर, सात प्रकार के रस होते हैं।
हम्म।
जीभ के ऊपर सात प्रकार के रस लेने की ऊर्जा है।
अच्छा।
चर्ब चबाने वाला, चोष्य चूसने वाला, लेह जैसे हलवा, इस प्रकार के सप्त रसों का भेद जिह्वा के ऊपर होता है।
हम्म। अच्छा।
तो भारतीय वैज्ञानिक ऋषियों ने उस समय जिह्वा के ऊपर उत्पन्न होने वाले जितने प्रकार के रस हैं उन सबसे एक एक पकवान का निर्माण किया जो परमात्मा को समर्पित करके भोग लगाया गया।
ओ। ओके।
तो ये एक दूसरी और एक संख्या अलग प्रकार से विधिनीत होती है।
हाँ हाँ। हाँ।
इसके पीछे हजारों और व्याख्याएं मिल सकती हैं।
हाँ हाँ।
अब तीसरी एक और बात है, वो ये भी है कि ये जितनी सखियां हैं, राधा रानी हैं, ये सब रस शास्त्र की दृष्टि से देखूं तो ये सब भोग का मतलब क्या होता है? भोग का मतलब केवल चीज नहीं होता, भोग का मतलब होता है किसी चीज को लेना। जैसे मैं ये पानी लूं तो इसका मतलब है कि मैंने इसको इसका भोग किया।
स्वीकार करना। हम्म।
मैं इस कुर्सी पर बैठा हूं अभी तो मैं इस कुर्सी का भोग कर रहा हूं, इसको स्वीकार कर रहा हूं।
पता स्वीकार किया इसको। हम्म हम्म हम्म।
तो सात प्रकार, जो आठ प्रकार की नायिकाएं हैं, जिसमें है विप्रब्दा, बाखट सज्जा, स्वाधीन भर्तृका, ये जो शब्द मैं बोल रहा हूं अगर इनके अर्थ समझने तो कम से कम दस पंद्रह वर्ष तक संस्कृत और इस संस्कृत साहित्य को पढ़ना पड़ेगा, तब इनके शब्द आएंगे, इसलिए मैं ज़्यादा व्याख्या में नहीं जा रहा।
हम्म। समझ रहे। बिल्कुल।
पर ये आठ प्रकार की जो नायिकाएं हैं, वो आठ प्रकार की नायिकाएं सात प्रकार के सात्विक भावों का जब अनुभव करती हैं तो छप्पन भोग की संख्या तैयार होती है।
हम्म।
इतनी व्याख्या ही पर्याप्त है, पूरी व्याख्या समझने दो घंटे की व्याख्या लगेगी।
अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल।